सांकियों को मेरा नमस्कार शांकियों जैसा कि मैंने आप लोगों से आउहन किया था कि अठार तारिकों आप लोगों को दिल्ली आना है अभी तक मुझे यह अपडेट नहीं प्राप्त हुआ है कि कितनी संख्या में दिल्ली पहुँच रहे हैं आप लोगों की संख्या के आधार पर ही मैं अपने घर से कदम उठाऊंगा और दूसरी बात कि आप लोग इस बात को भरी भाती समझ लें जान लें कि हमको दिल्ली क्यों जाना है क्या हमको धर्ना पर्दसन करना है तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि हम लोगों को दिल्ली जाना है मानने सिक्षा मंत्री से धर्मेंद प्रधान जी के आवास पर और वहां पर कोई आंदोलन नहीं करना है कि भाई 22 सितंबर 2007 का जो एंसीटी ने राजपत्र के लिए आदेश जारी किया था प्रिंटिंग प्रेज को भारत सरकार को प्रेशित किया था उसका राजपत्र जो नहीं बन पाया उसके लिए आप सच्यू महुदय को एंसीटी को आदेश कर दें कि आप राजपत्र बनाई हम देखते हैं मुझे विश्वास है कि माननी सिक्षा मंत्री जी धर्मेन प्रदान जी हम लोगों की पीड़ा का संग्यान लेंगे और अविलंब इस कारवाई को सुनिश्चित करेंगे राजपत्र जारी करवाने के लिए आधिकारियों को आदेश देंगे यह दि उन्होंने इस बात पर हम लोगों की पीड़ा को नहीं समझा तो पालिया मेंट में हम इस बात को की 22 सितंबर 2017 का एंसीटी का जो पत्र था उसका राजपत्र नहीं बन पाया उस मानेता का राजपत्र नहीं बन पाया इस संद्रब में हम पालिया मेंट में अपनी बात को रखवाने के लिए विपक्सिका पार्टियों का सयोग लेंगे और संसद में अपनी बात को उठाने का प्रियास करवाएंगे और दिल्ली आकर के हमको अपना प्रिंट मीडिया, इलक्रोनिंग मीडिया जिस प्रकार से हो अपनी बात को मुखर करना है यही हमारा उद्देश्या है आंदोलन, धरना पर्दसन, प्रसासन से उलजना या प्रसासन के जो रूल रेगुलेशन है उनके विरुद्ध कार्य करना यह हम एनायस परिवार का कतेई भी उद्देश्या नहीं है तो आप लोगों से भी मैं यही निवेदन करूंगा कि आप आईए और अपनी बात को सरुपरतमा हमको अपने जो केंद्री शिक्षा मंत्री है दर्वें प्रदान जी उनके शमक्षे बात रखनी है हम रखेंगे अधिक याधिक संक्यामा वहां पर आएंगे यदि आप लोगों के अच्छी संक्या आजाती है तो मैं अपने घर से कदम उठाऊंगा अन्य था कि इस्तिती में जैसा कि पूरो मैं इंतजार आप लोगों का कर रहा था आप लोग नहीं आए यदि ऐसी इस्तिती रही तो फिर मैं भी इसके लिए अपने घर में ही विस्ताम करूँगा क्योंकि मैंने आप लोगों को इस बात से भली भाती सूचना प्रेशित कर दिये है कि यहां कारिया सबको अपना कारिया समच करके ही घर से निकलना है जिश ब्यक्ति को ये लगे कि मेरा काम तो नहीं है हम तो जौब में हैं हम सुरक्षित हैं यहां को ऐसा अभास लगता हो इसा ऐसास होता हो वो घर में रहें जिश दिन उनको ऐसी दिकत कानुनी कारवाई एक आगे को गती बढ़ने लग जाएगी या उनको ने कानुनी कारवाई की आंदेशा लगेगा बांकि मैं आप लोगों से पुनोह अनुरोद करूँगा कि अधिक संक्या में वहाँ पर आएं और मुझे भी आउगत करवाएं कि हमारी संक्या इतनी पहुंच गई है यदि मुझे लगा कि इस बार वास्तों में आप मेरे शांद कोई छलावा नहीं कर रहे हैं सबी एनायस वाले वहाँ पर आ रहे हैं अधिक संक्या में तो निश्चित तोर पर मैं भी प्रियास करूँगा मैं आओ बशरते जब आपकी संक्या वहाँ पर उपस्तित होगी तो